नमस्कार, thinQ360 में आज हम बात कर रहे हैं बजट की। वो बजट जिसका सीधा संबंध आपकी जेब से है, आपकी सैलरी से है और आपके दैनिक खर्च से है। जी हाँ, वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कहा है कि 7 लाख रुपए की सैलरी पर कोई टैक्स नहीं, लेकिन 3 से 6 लाख की सैलरी पर 5% टैक्स। ऐसा क्यों? आइए जानते हैं कि ऐसा क्यों है। नए टैक्स स्लैब रिजीम के अनुसार 3 से 6 लाख रुपए सालाना सैलरी वाले लोगों को 5% का टैक्स लगेगा। नए इनकम टैक्स सिस्टम के अनुसार नया टैक्स स्लैब इस तरह है। 0 से 3 लाख रुपए 0% टैक्स, 3 से 6 लाख रुपए 5% टैक्स और 6 से 9 लाख रुपए 10% टैक्स, 9 से 12 लाख रुपए 15% टैक्स और 12 से 15 लाख रुपए 20% टैक्स, 15 लाख रुपए के ऊपर 30% टैक्स। लेकिन वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने यह भी कहा है कि 7 लाख रुपए तक की सैलरी पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। ऐसा कैसे? माना कि कबीर किसी कंपनी में काम करता है और उसकी सैलरी 7 लाख रुपए है, तो नए टैक्स स्लैब के हिसाब से उस पर जो टैक्स लगेगा वो कुछ इस तरह है। 7 लाख की सैलरी को हम 3 हिस्सों में बांटकर उस पर लगने वाले टैक्स को बताते हैं। इसे कुछ ऐसे समझो, पहले 3 लाख पर 0% टैक्स यानी 0 रुपए। अब अगले 3 लाख पर 5% टैक्स लगेगा यानी कि 15,000 रुपए टैक्स, और बचे हुए 1 लाख पर 10% टैक्स लगेगा यानी 10,000 रुपए टैक्स। यानी कबीर को कुल 25,000 रुपए टैक्स के रूप में देने होंगे। लेकिन वित्त मंत्री ने कहा है कि 7 लाख तक की सैलरी पर कोई इनकम टैक्स नहीं लगेगा, इसलिए कबीर को ये 25,000 रुपए नहीं देने होंगे, यानी इनकम टैक्स के सेक्शन 87 ए के तहत रिबेट मिलेगा। एक बात का ध्यान रखिए कि कबीर ने नई टैक्स रिजीम को अपनाया है और इसलिए वह अपने किसी भी प्रकार के investment, deduction, PPF, home loan, NPS, HRA इस तरीके की तमाम सुविधाओं को अपनी सैलरी से घटा नहीं सकता। उसके नेट टैक्सेबल इनकम और ग्रॉस टैक्सेबल इनकम दोनों ही 7 लाख रहेगी। अब आते हैं दूसरे मामले में। मान लो आपको एक टाइम मशीन मिल गई और आपने पीछे जाकर अपनी सैलरी को 7 लाख की जगह 8 लाख रुपए कर दिया। अब आपकी 8 लाख की सैलरी को 3 हिस्सों में बांटकर उस पर लगने वाला टैक्स कुछ इस तरह होगा। पहले 3 लाख पर 0% टैक्स यानी 0 रुपए टैक्स। अब अगले 3 लाख पर 5% टैक्स लगेगा जिसमें 15,000 रुपए टैक्स के होंगे और बचे हुए 2 लाख पर 10% टैक्स लगेगा यानी 20,000 रुपए टैक्स, यानी आपको कुल 35,000 रुपए टैक्स के रूप में देने होंगे।
इसी तरह अन्य सैलरी रेंज के लिए टैक्स की रकम कुछ इस तरह से होगी। 9 लाख की सैलरी पर टैक्स पैंतालीस हजार रुपये, दस लाख की सैलरी पर टैक्स साठ हजार रुपये और 11 लाख की सैलरी पर टैक्स पचहत्तर हजार रुपये, वहीं 12 लाख की सैलरी पर नब्बे हजार रुपये टैक्स लगेगा। तो उम्मीद है अब आपको इनकम टैक्स स्लैब और बजट समझ में आ गया होगा। इसी तरह की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।